सागर के जैसी नगर धाना श्वेत्र से एक हैरान कर देने वाला मामला सामनी आया है जहां माता पिता के बीच सो रही चार साल की बीटी अचानक लापता हो गई रात में ही इस खबर से खलबली मच गई घटना जैसी नगर चांदाउनी गाउं की है पहले पारी जनों ने बीटी को तलाश किया आस पास देखा लेकिन कोई जानकारी नहीं मिली इसके बाद गाउवालों ने भी मिलकर खोजा जब कोई सुराग नहीं मिला तो पुलिस को सूचना दी डाइल हंड्रेड पुलिस मौके पर पहुँची उन्होंने अधिकारियों को इस संबंद में सूचना दी सुबह होते ही थाना प्रभारी स्डियोपी साइथ अन्यस थानों का पुलिस बल भी पहुँचा गाउं और उसके आसपास के मंदिर जंगल तालाब में सर्चिंग की जा रही है FSL टॉग स्कॉाइट की टीम भी है SP अभी शेक तिवारी इस मामले की मौनिटरिंग कर रही है मिली जानकारी के अनुसार चांदौनी के सियाराम गाउं के पास एक खेत में घर बना कर अपने परिवार के साथ रहते हैं बीती रात वो अपनी पत्नी और अपने तीन बच्चियों के साथ घर की दहलान में सो रहे थे इसी दौरान उनके पत्नी की रात करीबी एक बची निंद खुली तो उन्होंने देखा कि विस्तर पर चार साल की बेटी प्रतिभा नहीं है उन्होंने घर के बाहर जाकर देखा जब बच्ची नहीं मिली तो गाउंवालों को सूच ना दी गाउंवालों ने खोज बेन शुरू की वहीं बालिका के गुम होने से परिजनु का रूरू कर बुरा हाल है पुलियस मासुम बच्ची की तलाश में जुटी हुई है नजर रात में करीब एक बज़े के समतिंग घर पे फोन आया माता जी की मुबाइल पे तो हमें हमने पता चला है कि हमाунगी बढरी बहन है उनकी सबसे चोटी नंहीं पुमार है है तो आ कि दूरन प्रॉद हमने को फोन लगाए सो नंबर पोल्स भी गए हमने दूरा और सुबह और होते हों पिर फिर से डूरा और अभी हम लोग सब लोग दूरी रहे हैं उसमें परिबार में मैं मलब सब सब लोग सो रहे थे पांच लोग है एक जाव सबसे बड़ी बैट है जैसी नगर में रहती तो आफी आर्दर देंस में यहां आए बाहर सु रहती देहलान है जूरा है और बाजू में कुटा भी सो रहा था लेकिन सूचने वाली यह बात है कि जब कुटा भी नहीं भोगा और कुछी को पापा लोग रहती पिलहरा रोड पर यह यहां एक दूसरा खेट हैं यहां पर अके लिए रहती बेटियां चांदोनी गाओं में, सरकारी ग्राउंड है, उसके हाँ पर, पोलिस तुरंटी आ गई थी, पोलिस अपनी पोलिस में लगी है हमारा पता है कनेरदेव रोड, सागर, MP, फोन, 93022290822